आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 10th से Exercise 5.1 Question Number 3 का फर्स्ट है। इसमें हमको निकालना क्या है, फर्स्ट टर्म निकालना है और कॉमन डिफरेंस। बहुत ही आसान है, यानी फर्स्ट टर्म ए निकालना है या हम टी भी उसको बोल सकते हैं, और डी निकालना है यानी सी डी निकालना है, कॉमन डिफरेंस निकालना है। दो एपी हमारे सामने है, इसका फर्स्ट टर्म और डी, इसका भी फर्स्ट टर्म और डी, यानी कि कॉमन डिफरेंस निकालना है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट एपी को देखते हैं। तो यहाँ पे ए इक्वल टू क्या होगा, 3 होगा। जैसे ही हम डी निकालेंगे तो डी का फॉर्मूला क्या होता है, a2 minus a1, यानी कि जो अगला टर्म है उससे फर्स्ट वाला टर्म को हम माइनस कर लेंगे। यानी d equal to a2 का वैल्यू क्या है, 1 है, और माइनस a1 का वैल्यू क्या है, 3 है, तो कितना आ जाएगा, -2। एक और हम d निकाल लेते हैं इस टर्म के बीच, d equal to यानी ये वाला टर्म यानी नेक्स्ट टर्म और प्रीवियस टर्म दोनों को माइनस कर लेंगे, तो -3 माइनस -1, कभी भी दो साइन है तो ब्रैकेट लेंगे, यानी d equal to -3 minus minus +1, कितना आ गया, ये भी -2, ये सही है। दूसरा देखते हैं, दूसरा भी है, अगर हम देखें तो a का वैल्यू इसमें क्या है, a equal to -5 है। अब d अगर हम निकालें तो d का value a2 minus a1, d equal to a2 का वैल्यू क्या है, -1, a1 का वैल्यू क्या है, -5, तो -1 माइनस दो साइन है तो ब्रैकेट ले लेंगे, तो d equal to -1 minus minus +5, यानी अब कितना आंसर हो जाएगा, 4। अगर यहां से भी आप d निकालना चाहें तो d equal to ये नेक्स्ट टर्म हो जाएगा, ये प्रीवियस टर्म हो जाएगा, यानी 7 माइनस 3 कितना हो जाएगा, 4। ये d और ये हमारा a। अब हम देखेंगे इसमें का question number third. Question number third है 1/3, 5/3, 9/3, 13/3 dot dot. इसमें a का वैल्यू क्या है, 1/3। फर्स्ट टर्म को हम क्या बोलेंगे, यानी a 1/3 है। d निकालें तो a2 minus a1, यानी कि 5/3 से 1/3 को क्या करना होगा, माइनस करना होगा, यानी 5/3 माइनस 1/3। एलसीएम लेंगे 3 होगा, 5 ये दोनों ये सेम है, डेनोमिनेटर में दोनों सेम है तो 3 लिख देंगे, यानी 5 माइनस 1 तो कितना हो जाएगा 5 माइनस 1 4/3, यानी डेनोमिनेटर में 3 रहेगा और ऊपर कितना न्यूमरेटर में 4, यानी कि 4/3 डी का वैल्यू हुआ। अगर इनके बीच भी हम निकालते हैं तो d equal to ये नेक्स्ट टर्म और प्रीवियस टर्म को माइनस करेंगे तो 13/3 माइनस 9/3, ये भी 3 और 13 माइनस 9 कितना हो जाएगा 4/3, यानी ये d हो गया और मेरा ये a है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4, इसी का क्वेश्चन नंबर 4 है। क्वेश्चन नंबर 4 में है 0.6, 1.7, 2.8, 3.9 डॉट डॉट, यानी कि ए का वैल्यू यहाँ पे क्या है 0.6 है, डी का वैल्यू क्या है a2 minus a1, यानी a2 minus a1, तो 1.7 माइनस 0.6, अगर इसको हम माइनस करें आसानी से तो 1.7 0.6, 7 माइनस 6 क्या हो जाएगा 1, और ये क्या हो जाएगा यहाँ पे 1 ही रह जाएगा, 1 से 0 को माइनस करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी 1.1। तो d का वैल्यू हो गया 1.1 और a का वैल्यू है 0.6। अगर हम इसके बीच भी निकालना चाहें d को, तो अगर यहां देखें d equal to ये नेक्स्ट टर्म है यानी 3.9 माइनस ये क्या है 2.8, सॉल्व करते हैं तो इसको अगर हम आसानी से सब्ट्रैक्ट करें तो 3.9 2.8 ऐसे करके हम घटा लेंगे। 9 माइनस 8 क्या होगा 1, 3 माइनस 2 क्या होगा 1, बीच में पॉइंट रहेगा, यानी कि इसका वैल्यू भी 1.1। तो d प्रत्येक स्थिति में सेम होता है अगर वह एपी है तो, यानी कि आप फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस यानी d आप निकालना सीख गए। अगर आपको ये लिखना है तो आप इसको लिख लीजिए। अगर कोई भी दिक्कत होता है इसमें, अगर आप ये कोई फार्मूला समझ नहीं पा रहे हैं तो आप आई बटन से इंट्रोडक्शन का वीडियो देखिए, यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का इंट्रोडक्शन वाला वीडियो आप देख लीजिए, आप बेहतर समझ पाइएगा। अगर फिर कोई प्रॉब्लम या कुछ समस्या आती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। मिलेंगे फिर हम नेक्स्ट वीडियो में।